हेलो फ्रेंड्स फ्रेंड्स इस वीडियो में मैं बात करूंगा jkssb को लेकर। जैसे कि आपको पता है, इस चैनल पे आपको डेली एक सीरीज़ चलाई जा रही है English और जीके के क्वेश्चन की। मैं सुबह 12 बजे English का वीडियो डालता हूं और शाम को जीके का वीडियो डालता हूं। आज सुबह नहीं डाल पाया और उन दोनों का वीडियो मैंने कंबाइन कर लिया हुआ है। वीडियो में बने रहना ताकि आपको जीके और English के वीडियो रिलेटेड सारे क्वेश्चन लर्न हो पाएँ और आपकी एग्जाम में हेल्प हो पाए। अपने फ्रेंड्सों में भी शेयर करो ताकि उनको भी एग्जाम रिलेटेड कुछ ना कुछ क्वेश्चन लर्न हो पाए। और संडे को मैं बात करूँ, संडे को आपको कंप्लीट मॉडल टेस्ट मिल सकता है, model paper मिल सकता है, पूरा सॉल्व पेपर मिलेगा आपको, previous year questions होंगे विद पीडीएफ आपको मिलेंगे संडे को, ठीक है, मिल सकते हैं। आज मैं सबसे पहले बात करूंगा English के क्वेश्चन की। English के क्वेश्चन रहेंगे हमारे, उसके बाद जीके के रहेंगे। वीडियो थोड़ा लंबा चलेगा, इसमें मैक्सिमम 40 तक क्वेश्चन रहेंगे। वीडियो में बने रहना ताकि आपको कंप्लीट डिटेल मिल पाए। Life history of a man written by himself, जो लाइफ हिस्ट्री होती है किसी पर्सन की, जो वो खुद लिखते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं, इसका जो ऑप्शन बी है ऑटोबायोग्राफी, वो करेक्ट रहेगा। उसके बाद मैं बात करूं साइंस ऑफ प्लांट्स, जो किसकी साइंस होती है प्लांट्स की, उसको हम बोलते हैं बॉटनी, ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। तीसरे ऑप्शन की बात करूं स्टडी ऑफ मैनकाइंड, मैनकाइंड की स्टडी को हम बोलते हैं एंथ्रोपोलॉजी, ऑप्शन डी करेक्ट रहेगा। An office with no work but high pay, इसका क्या रहेगा, इसका रहेगा सिंसियर, ऑप्शन बी करेक्ट रहेगा। One who desert his religion, ठीक है, one who desert his religion, इसका क्या रहेगा, ऑप्शन बी एपोस्टेट। और सिक्स्थ क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं, the act of looking back upon past event, ठीक है, उस चीज़ को मतलब कि अपने प्रीवियस, प्रीवियस जो आपका बीत गया हो, आपका पास्ट हो गया हो, उसको हम क्या बोलते हैं, उसको बोलते हैं रिट्रोस्पेक्शन, ठीक है। Very vigilant and cautious, very vigilant and cautious, इसका जो ऑप्शन ए है मैटिक्यूलस, वो इसका करेक्ट होगा। अगले क्वेश्चन की बढ़ जाते हैं, the intelligent and educated classes, तो इंटेलिजेंट और एजुकेटेड क्लासेस होते हैं उनको हम बोलते हैं एरिस्टोक्रेट, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ, one who is honourably discharge from service, one who is honourably discharge from service, इसका क्या रहेगा, ऑप्शन जो बी है वो करेक्ट होगा, emeritus. One who can not be corrected, option इसका क्या रहेगा, one who can not be corrected incorrigible, option B इसका करेक्ट रहेगा। One who is in charge of museum, in charge of museum को हम क्या बोलते हैं, ऑप्शन ए क्यूरेटर है। उसके बाद है study of wines, study of wines को हम क्या बोलते हैं, स्टडी ऑफ वाइन्स को हम बोलते हैं, इसका जो ऑप्शन सी है वानोलॉजी। उसके बाद जो थर्टीन क्वेश्चन है रिस्पॉन्सिबल अकॉर्डिंग टू लॉ, इधर क्या आएगा, इसका लायबल आएगा, ऑप्शन डी इसका करेक्ट रहेगा। Constant effort to achieve something, उसको हम क्या बोलते हैं, मतलब कि किसी चीज़ को पाने के लिए हमारा क्या रहे, कांस्टेंट प्रयास रहे, उसको हम बोलते हैं, इसका जो ऑप्शन डी है प्रिजर्वेंस, वो करेक्ट रहेगा।
अगर आपको क्लास समझनी है, मतलब कि आपको पूरा टॉपिक क्लियर करना है, वो भी बता दो, वो भी हम कर सकते हैं। Oppose to great or sudden change, इसका जो ऑप्शन ए रहेगा कंजर्वेटिव, वो बिल्कुल करेक्ट रहेगा। इधर आपको सिर्फ क्वेश्चन सीरीज चलाई जा रही है ताकि आपको लर्न हो पाए और एग्जाम में हेल्प हो पाए। Anything written in the letter after it is signed, anything written in a letter after is sign, option इसका क्या रहेगा, फोटो स्क्रिप्ट। अगले क्वेश्चन की तरफ मैं बात करूँ जियोलॉजी। जियोलॉजी क्या होता है? जियोलॉजी होता है, ऑप्शन दिए हुए हैं आपको, study of water, study of soil, study of atmosphere और स्टडी ऑफ अर्थ। इसका जो ऑप्शन आपको क्या मिलेगा, ऑप्शन आपको डी मिलेगा, स्टडी ऑफ अर्थ, ठीक है, जियो मीन्स अर्थ, ठीक है, इधर स्टडी ऑफ अर्थ रहेगा। अगले क्वेश्चन की तरफ बात करूं मैं इनक्रेडिबल। इनक्रेडिबल क्या होता है? जैसे कि आपको पता है incredible India which can not be believed. जैसे कि आप इंडिया है, जैसे कि बहुत सारे मतलब कि इधर झरने हैं, इधर बहुत सारी खूबसूरती है जिस पे हम बिलीव भी नहीं कर सकते, वो होता है इनक्रेडिबल। उसके बाद है एंटीडोट। एंटीडोट क्या होता है? इसका जो ऑप्शन ए है, a medicine to nullify the effect of poison, मतलब कि वो वाली दवाई जो क्या करे, पॉइजन को ख़त्म करे, ठीक है, उसको बोलते हैं एंटीडोट। उसके बाद मैं बात करूँ बैरबैटिम। बैरबैटिम क्या रहेगा आपका, आपका जो ऑप्शन डी है वो बिल्कुल करेक्ट रहेगा। One who present his word in the stylish way, means कि स्टाइलिश वे से अपने वर्ड को प्रेजेंट करना, उसको हम बोलते हैं बैरबैटिज्म, ठीक है। अब अगले क्वेश्चन की तरफ मैं बात करूं, अगले क्वेश्चन में क्या बात करूंगा, अगले क्वेश्चन में अब मैं जीके पोर्शन स्टार्ट करूंगा। जीके क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। आज मैं ज्योग्राफी के क्वेश्चन लाया हूं, आपको शुरू करता हूं जीके का। सबसे पहले मैं बात करूंगा the southern most point of India, जो इंडिया उसका साउथर्न मोस्ट पॉइंट कौन सा है। इसका जो ऑप्शन ए है इंदिरा पॉइंट, वो क्या साउथर्न मोस्ट पॉइंट है। Which longitude is taken as the standard meridian of India, standard meridian of India की कितनी लाइन है, वो आपका ऑप्शन ए है 82 डिग्री 30 मिनट ईस्ट की तरफ। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। Which of the following Indian state is situated on the border of Nepal. Border of Nepal पे कौन सी इंडिया की स्टेट सिचुएटेड है? ऑप्शन सी है सिक्किम। इनमें से और भी बहुत सारी हैं, लेकिन जो ऑप्शन दिए हुए हैं इनके अकॉर्डिंग ये रहेगा। चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ। Which of the following Indian state is not situated on the border of Pakistan. इनमें से कौन सी स्टेट है जो बॉर्डर ऑफ पाकिस्तान पे सिचुएटेड नहीं है? इसका जो आपका ऑप्शन रहेगा हिमाचल प्रदेश, जो सिचुएटेड नहीं है। उसके बाद बात करूं which of the following Indian state is not situated on the border of Bhutan. इसका क्या ऑप्शन रहेगा आपका त्रिपुरा, जो त्रिपुरा स्टेट है इंडिया की वो भूटान के बॉर्डर पर सिचुएटेड नहीं है। अगले क्वेश्चन की which of the following state is not situated on the border of Bangladesh. Bangladesh के साथ कौन सी जो सीमा है वो नहीं लगती है, कौन सी स्टेट की नहीं लगती। इसका जो ऑप्शन डी है सिक्किम, वो बिल्कुल करेक्ट रहेगा। But is the rank of India in term of area in world. India का रैंक क्या है एरिया के हिसाब से पूरे वर्ल्ड में। इसका जो ऑप्शन ए है वो क्या रहेगा, सेवन्थ रहेगा, सेवन्थ रैंक है इंडिया का।
What is the a rank of India in term of area in world? Area के हिसाब से इंडिया का रैंक कौन सा है? इसका भी ऑप्शन क्या है? सेवन्थ। दोनों क्वेश्चन रिपीट हो गए हैं। India cover dash percent of world area. India ने पूरे वर्ल्ड का कितना एरिया कवर किया हुआ है? इसका जो ऑप्शन है 2.42% ऑफ एरिया उसको कवर किया हुआ है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ जाते हैं। Which of the following Himalayan pass is situated between the India and China? India and China के बीच कौन सा जो पास है वो सिचुएटेड है? इसका जो ऑप्शन बी है Nathula pass. India is dash situated in the hemisphere. India कौन से हेमिस्फीयर में सिचुएटेड है? इंडिया जो सिचुएटेड है नॉर्थर्न एंड ईस्टर्न हेमिस्फीयर। अगले क्वेश्चन की तरफ बात करता हूँ, वीडियो में बने रहना ताकि आपको लर्न पाए। Which with which of the following country India share its largest international border? India अपना सबसे ज़्यादा बॉर्डर किस कंट्री के साथ शेयर करता है? इसका जो ऑप्शन सी है बांग्लादेश के साथ मैक्सिमम शेयर करता है। The latitude which divide India in almost two equal halves. जो 43 क्वेश्चन है इसका क्या आंसर रहेगा? A Tropic of Cancer. From how many states of India does the Tropic of Cancer pass? India की कितनी स्टेट से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है? वो कौन सी है? 8 स्टेट्स हैं जिनमें से ट्रॉपिक ऑफ कैंसर पास करता है। अगला question, Bhakra Nangal dam is situated on which river? जो भाखड़ा नंगल डैम है वो कौन से रिवर पे सिचुएटेड है? इसका जो ऑप्शन ए है सतलुज रिवर पे जे सिचुएटेड है। Which major dam is located on Krishna river? Krishna river में कौन सा जो डैम है वो बना हुआ है? नागा, नागर अर्जुन सागर, नागार्जुन सागर जो डैम है वो कहाँ पे बना हुआ है? कृष्णा रिवर में बना हुआ है। अगला question, which but percent of land area of India is under forest and tree cover as per Indian state forest policy 2017? Indian state forest report 217 के तहत इंडिया ने कितने परसेंट जो फॉरेस्ट और ट्री से कवर किया हुआ है वो क्या है? Option D 24.4%। Which state of India has the largest forest cover? Largest forest cover कौन सी इंडिया की स्टेट ने किया हुआ है? इसका जो ऑप्शन सी है मध्य प्रदेश ने क्या किया हुआ है? लार्जेस्ट फॉरेस्ट कवर किया हुआ है। With which of the following geographical area which state has the highest forest cover? Highest forest cover geographical area के हिसाब से किसने किया हुआ है? इसका जो ऑप्शन बी है आपका मिजोरम बिल्कुल करेक्ट रहेगा। The largest producer of rubber, ठीक है, the largest producer of natural rubber, इस लार्जेस्ट प्रोड्यूसर कहाँ होता है? इंडिया में रबड़ का। इसका जो ऑप्शन बी है केरला, वो बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Which of the following dam is situated on the Periyar river? Periyar river में कौन सा जो डैम है वो बना हुआ है? इधर जो आपका ऑप्शन रहेगा डी इदुक्की जो डैम है वो कहाँ पे बना हुआ है? पेरियार रिवर में। But which major dam is located on the Betwa river? Betwa river में कौन सा जो डैम है वो सिचुएटेड है? इसका जो ऑप्शन बी है मैटिलिया, वे बिल्कुल करेक्ट रहेगा। Tehri dam is situated on, जो तेहरी डैम है ये कहाँ पे सिचुएटेड है? इसका जो आपको ऑप्शन सी मिलेगा भागीरथी में सिचुएटेड है। Indra Sutlej canal is located on, जो इंदिरा सतलुज कैनल है ये कहाँ पे लोकेटेड है? इसका जो आपका ऑप्शन रहेगा ए, सतलुज में लोकेटेड है। Ukoi dam is situated on dash river. Ukoi dam कहाँ पे सिचुएटेड है? इसका जो ऑप्शन ए है तप्ती रिवर में करेक्ट है। इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए हो, इंपॉर्टेंट सीरीज चाहिए हो, संडे को आपको एक मॉडल पेपर सॉल्व कराया जाएगा पूरा jkssb और बीएसएफ के रिलेटेड। इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, जय भारत।